Hello students, welcome to the channel. आज मैं आप लोगों को थर्ड क्लास की इंग्लिश का lesson number one All Things Bright And Beautiful पढ़ाने जा रही हूँ। इस पोएम में बताया गया है कि गॉड ने कितनी सुंदर सुंदर चीज़ें बनाई हैं जो हम आसपास अपने देखते हैं, जहाँ जो कि फूल, बर्ड्स, माउंटेन्स, रिवर्स, रेंजेस, इतनी सारी चीज़ें हैं जो भी हम आसपास देखते हैं वो सब गॉड का बनाया हुआ है। तो उसी के बारे में इस पोएम में बोला गया है कि सारी चीज़ें कितनी सुंदर और कितनी चमकदार हैं, ब्राइट हैं। तो चलिए पोएम को स्टार्ट करते हैं। All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the gate though the God made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings, he made their glowing colors, he made their tiny wings. तो पोएट पोएम को शुरू करते हैं और बोलते हैं कि all things bright and beautiful, जितनी भी आज चीज़ें हैं कितनी ज़्यादा ब्राइट हैं, कितनी चमकदार हैं और कितनी सुंदर हैं, ब्यूटीफुल हैं। All creatures great and small, जितने भी क्रीचर्स हैं कुछ उनमें से ग्रेट मतलब बड़े हैं और कुछ छोटे हैं। All things wise and wonderful, और सभी चीज़ें कितनी ज़्यादा वंडरफुल हैं, कितनी ज़्यादा अच्छी हैं। The God made them all, और इन सभी चीज़ों को किसने बनाया है? गॉड ने, भगवान ने। Each little flower that opens, जो जितने भी फ्लावर्स हैं, एक एक फ्लावर जो कि खुलता है, खिलता है। Every little bird that sings, और हर छोटी चिड़िया जो चहचहाती है, जो बोल गाना गाती है। He made their glowing colours, उसमें जो फ्लावर्स है उसके बारे में यहाँ कहा है कि उसके भगवान ने उसके ग्लोइंग कलर्स, इतने सुंदर सुंदर चमकदार रंग बनाए हैं। And he made their tiny wings, और फिर इस सेकंड नेक्स्ट लाइन में बर्ड्स के लिए कहा गया है कि गॉड ने उनके बर्ड्स के छोटे छोटे टीनी मतलब छोटे छोटे विंग्स, पंख भी गॉड ने ही बनाए हैं। The purple headed mountains, the river running by, the sunset in the morning, the brighten that brightens up the sky, the cold wind in the winter, the pleasant summer sun, the ripe fruits in the garden, he made them every one. फिर आगे पोएट कहते हैं कि जो माउंटेन्स देखते हैं हम तो वो ऊपर पे कैसे थोड़े डल से दिखते हैं, डार्क से दिखते हैं, अपन देख, आपने देखा होगा, क्योंकि वहाँ पर जो लाइट की रोशनी है वो प्रॉपर पड़ती नहीं है, तो वहाँ थोड़ा सा डलनेस होती है, तो उसको उनने पर्पल हेडेड माउंटेन्स कहा है। द रिवर रनिंग बाय, जो नदियाँ बह रही हैं, जो हमारे हम देखते हैं नदियाँ कितनी सारी होती हैं, उन्हीं के बारे में बोला गया कि जो नदियाँ बह रही हैं। The sunset in the morning, जो सनसेट होता है हर शाम और सुबह का समय जो सूरज उगता है, that brightens up the sky, जिससे सारा आसमान ब्राइटन अप हो जाता है, चमकने लगता है। The cold wind in the winter, ठंड के समय जो ठंडी हवाएं चलती हैं, द प्लेजेंट समर सन, और गर्मी में जो सन होता है, सूरज होता है, the ripe fruits in the garden, garden जो है हमारे वहां पर जो फल लगे होते हैं वो जब राइप मतलब पक जाना, तो पके हुए गार्डन में फल, ये जितनी भी चीज़ें हैं, माउंटेन्स, रिवर्स, सनसेट, सनराइज, और जो आसमान चमकता है, ठंड में हवाएं ठंडी, कोल्ड विंड, प्लेजेंट सन, पके हुए फ्रूट्स, इन सभी को गॉड ने ही बनाया है। He gave us eyes to see them and lips that we might tell how great is God Almighty who has made all the things well. और भगवान ने ही हमें आंखें दी हैं जिससे हम ये सारी चीज़ें देख पा रहे हैं, हमें लिप्स दिए हैं जिससे हम एक दूसरे से और इन चीज़ों के बारे में बात कर पा रहे हैं, हम एक दूसरे से बता पा रहे हैं। टेल मतलब बताना। How great is God almighty, हमारा हमारे जो भगवान है वो कितने ज़्यादा तेजस्वी हैं, कितनी उनमें पावर है। Who has made all things well, जिन्होंने सारे संसार को इतने अच्छे से, इतने सुंदर तरीके से बनाया है, कितना ही सुंदर सारी चीज़ें उन्होंने क्रिएट की हैं। तो हमारे जो भगवान है वो कितने महान हैं कि उन्होंने इतने सुंदर से पूरी दुनिया को सजाया है। तो पोएम, पोएट ये इस पोएम में बताते हैं। इस पोएम के पोएट का नाम है सेलिल फ्रांस अलेक्जेंडर। तो अब ये पोएम यहीं पर ख़त्म होती है। हम मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you.